हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और मैं लेकर के आ गया हूं आपके लिए mpsi, वन रक्षक, पटवारी, अन्य ऐसी सभी भर्ती परीक्षाएं जिसमें भी इंग्लिश पूछी जाती है, उन सभी भर्ती परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण वीडियो है ideoms and phrases, जो कि वोकेबलरी का एक महत्वपूर्ण पार्ट होता है। यहाँ से हर हर शिफ्ट में चार से पाँच प्रश्न देखने को मिल रहे हैं। तो अभी आपके MP patwari में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को, उसके साथ साथ में अन्य कौन से प्रश्न आगे आ सकते हैं उन सभी प्रश्नों को हम एकदम डिटेल में कवर करने वाले हैं। कुछ ट्रिक्स और टेक्निक्स भी आपको बताते चलेंगे जिससे कि आपको चीज़ें याद रहें और आप आसानी से सॉल्व करके आ सके अपने एग्जाम में। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए शुरुआत करते हैं, एक एक करके सारी चीज़ें बताएंगे। और आपको बता दें दो तरह से आपके एग्जाम में ideoms and phrases पूछे जा रहे हैं। एक तो एक लाइन दे करके बीच में अंडरलाइन करके फिल इन the blank के रूप में पूछ ले रहा है, और दूसरा आपको डायरेक्ट पूछ रहा है कि इसका क्या, इस ideoms and phrase का क्या मतलब होगा। तो दोनों तरह के ideoms and phrase हम करने वाले हैं। शुरुआत में मतलब वाले पूछ जो है कवर करेंगे और लास्ट में आपको हम ये लाइनिंग वाले भी कवर करा देंगे, तो आप आसानी से सॉल्व कर सकेंगे, आसानी से चीज़ों को समझ सकेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। आइए शुरुआत करते हैं। आइए देखते हैं आज का पहला इडियम्स क्या है। तो पहला है a a bolt from the blue, जिसका अर्थ होता है एन अनएक्सपेक्टेड इवेंट। देखिए a bolt from the blue कैसे याद रखेंगे, मान लीजिए आप अपने कमरे में लेटे हुए हैं, ऊपर एक पंखा चल रहा है, ठीक है ना, पंखा चल रहा है, गोल गोल घूम रहा है, उसमें एक बोल्ट लगा हुआ नीले कलर का, वो अचानक से ही आपके ऊपर गिर गया, आपके ऊपर गिर गया। आप तो क्या हुआ, ये अचानक से ही आई हुई परेशानी है ना, तो इसी को कहते हैं एन अनएक्सपेक्टेड इवेंट, यानी कि अचानक से आई हुई परेशानी। आप सोच तो नहीं रहे थे कि ये बोल्ट जो है हमारे ऊपर गिर जाएगा, लेकिन अचानक से आपके ऊपर गिर गया, तो ये हो जाएगा एन अनएक्सपेक्टेड क्लाइमिटी या फिर एन अनएक्सपेक्टेड इवेंट, यानी कि अचानक से आई हुई परेशानी। इस बोल्ट से आपको ये बोल्ट हमेशा याद रहेगा, तो आप आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, आसानी से लगा करके आ जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए, to bury the hatchet, to bury the hatchet. अब इसका अर्थ क्या होता है देखिए, टू मेक पीस, यानी कि शांति बनाए रखना। अब इसको कैसे याद रखेंगे, देखिए मान लीजिए कोई व्यक्ति जेल में डला हुआ, ठीक है, जेल में डला हुआ है, काफ़ी समय से जेल में डला हुआ है। वो जेल में क्यों डला हुआ है, क्योंकि उसने क्या किया था, उसने कोई अपराध किया था, उसने शांति को भंग कर दिया था। लेकिन अब उसने ये कहा भाई मुझे बरी कर दो, यानी कि मुझे माफ़ कर दो, मुझे बरी कर दो, मैं कभी भी शांति को भंग नहीं करूंगा, यानी कि शांति बनाए रखूंगा। तो टू बरी the hatchet का मतलब क्या हो जाएगा, टू मेक पीस, यानी कि अब हमेशा हम शांति बनाए रखेंगे। ऐसे आप इसको आराम से याद कर सकते हैं। आगे देखिए, to beat about the bush, जिसका अर्थ होता है not to come main point. To beat about the bush. अब इसको कैसे रखेंगे, बुश का मतलब जानते हैं, बुश का मतलब होता है झाड़ी। To beat about the bush. अब आप जा रहे हो, ठीक है ना, आप जा रहे हो, अब आप क्या कर रहे हो, जाते जाते यहाँ पर आपको झाड़ी दिख गई, तो आप उस झाड़ी को ही पीटने लगे, आप उस झाड़ी को ही पीटने लगे, यानी कि आप जो है मेन मुद्दे पर जा रहे थे किसी काम के लिए, लेकिन आप उस मुद्दे से भटक गए हैं, आप उस झाड़ी को पीटने लग गए हैं, जो बुश है उस बुश को आप पीटने लग गए हैं, यानी कि आप अपने मुद्दे से भटक गए हैं, जिस काम के लिए जा रहे थे उस काम को छोड़ करके फालतू का काम करने लगे हैं, यानी कि आप अपने मुद्दे से भटक गए हैं, उस झाड़ी को पीट रहे हैं। तो to beat about the bush का अर्थ होता है not to come main point, यानी कि मेन पॉइंट पर ना आना, मुद्दे से भटक जाना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वीडियो पसंद आ रही तो मेरे भाई वीडियो को लाइक जरूर कर देना, ठीक है।
देखिए अगला है वॉच his step, जिसका अर्थ होता है टू वॉक केयरफुली, यानी कि सावधानी पूर्वक कदम से चलना। अब देखिए अगर आप कहीं पर जा रहे हैं, ठीक है ना, कहीं पर आप जा रहे हैं, ठीक है, तो आपके परिवार वाले क्या कहते हैं, भाई आराम से जाना, ठीक है, टू वॉक केयरफुली, आराम से जाना, अपने कदमों को देखते हुए जाना, पैरों को अच्छे से रखना, कहीं कांटा वांटा ना चुभ जाए, यानी कि सावधानी पूर्वक कदम उठाना। कोई भी कदम आप उठाने जा रहे हैं, कोई भी डिसीजन आप लेने जा रहे हैं, तो सावधानी पूर्वक उस कदम को उठाइए। टू वॉक केयरफुली, आसानी से आराम से चलिए, आराम से कदम को उठाइए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। To be in hot water, जिसका अर्थ होता है टू बी इन ट्रबल, ठीक है ना, to be in hot water. Hot water मतलब क्या है, मान लीजिए ये देखिए यहाँ पर एक कढ़ा रखा हुआ है भाई, ठीक है, पानी भरा हुआ है इसमें भयंकर, नीचे आग जल रही है, बहुत भयंकर पानी गर्म हो गया, अब इसी में आपको डाल देते हैं, क्या हो जाएगा, आप परेशानी की स्थिति में आ जाओगे ना, पूरी जलन वलन होने लगेगी, तो आप परेशानी की स्थिति में आ जाओगे। To be to be in trouble यानी कि परेशानी की स्थिति में होना। To be in hot water का मतलब होता है टू बी इन ट्रबल यानी कि परेशानी की स्थिति में होना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए to bite the dust, to bite the dust का मतलब क्या होता है, मुंह की खाना। अब देखिए आपने तो सुना भी होगा कई बार, भाई मैंने उसको ऐसा पीटा ऐसा पीटा कि धूल चटा दी। डस्ट का मतलब क्या होता है, धूल। मैंने उसको धूल चटा दी, धूल चटा दी मतलब क्या हो गया कि वो जो सामने आया था हमसे लड़ने के लिए वो फेल हो गया, वो हार गया, वो थक गया, वो हार करके भाग गया, यानी कि वो मेरे सामने मुंह की खा ली उसने, ठीक है ना, यानी कि उसको मैंने धूल चटा दी। तो क्या हो जाएगा, टू बाइट द डस्ट का अर्थ होता है टू फेल, उसको हरा देना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, और आपको बता दें आपका MP forest, MP police, MP SI की फ्री क्लासेज 27 या 28 अप्रैल से शुरू हो जाएंगी, ठीक है ना। आपका जो एमपी फॉरेस्ट का एग्जाम वो आगे बढ़ गया, 22 तारीख हो गया है, ठीक है। चलिए वो सब लास्ट में बात करेंगे, अब आगे बढ़ते हैं देखिए, ठीक है। To bring to light, to bring to light जिसका अर्थ होता है टू रिवील, हिंदी में इसका अर्थ होता है राज खोलना, ठीक है ना। लाइट का समझ रहे हैं, to bring to light, light का मतलब है किसी भी राज पर, किसी भी राज पर लाइट मारना, ठीक है। ऐसे आप याद कर लीजिए, ये आपकी टॉर्च है और आप यहाँ से लाइट मार रहे हैं, ठीक है ना, लाइट मार रहे हैं, यानी कि कोई भी आपका ये राज छुपा हुआ है उसको आप खोल दे रहे हैं, उस पर अगर आप लाइट मारेंगे तो क्या होगा, वो खुल जाएगा, राज सबके सामने आ जाएगा। तो वही कह रहा है टू रिवील, जिसका अर्थ होता है राज को खोलना, यानी कि to bring to the light, यानी इस पर लाइट मारना, जो राज है इस पर लाइट मारना और इस राज को खोल देना, इसका अर्थ होता है टू रिवील, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला है to add fuel to fire, to add fuel to fire, जिसका अर्थ होता है टू इंसाइट, मतलब कि आग में घी डालना। यहाँ तो आपको दिखाई दे रहा होगा आग जल रही है ऐसे, ठीक है ना, ये आग जल रही है भाई, आग लग गई, आग लग गई है। To add fuel into the fire, यानी कि आपने इसमें और तेल डाल दिया, और तेल डाल दिया तो क्या होगा, वो आग और भड़क जाएगी। तो इसका अर्थ होता है टू इंसाइट का मतलब होता है आग में घी डालना, ठीक है। To add fuel to fire, जिसका अर्थ होता है टू इंसाइट, यानी कि आग में घी डालना, आग को और भड़काना। आगे बढ़ते हैं भाई, to hit the jackpot, to hit the jackpot का मतलब होता है टू मेक मनी क्विकली। आप पहले केबीसी देखते होंगे ना, केबीसी, केबीसी में एक जैकपॉट वाला सवाल आता था, मतलब सबके पास में जाता था, उसको उसको जीतने पर क्या होता था, 1 लाख रुपए तुरंत आपके पास में आ जाते थे, यानी कि उसे हम अलादीन का चिराग कह सकते हैं कि भाई हमको अलादीन का चिराग मिल गया। टू मेक मनी क्विकली, यानी कि तुरंत हम पैसे बना ले रहे हैं, किससे, उस जैकपॉट को जीत करके। टू हिट द जैकपॉट यानी कि तुरंत पैसे बनाना, to make money very quickly, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अगला देखिए, to burn the candle at the both ends, जिसका अर्थ होता है कि अपने मतलब कि टू बी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रावेजेंट, यानी कि अपने दोनों हाथों से जो है उस मोमबत्ती को जलाना, यानी कि फिजूल खर्ची करना। देखिए एक मोमबत्ती की जरूरत है, ठीक है, आप पढ़ रहे हो, ठीक है ना, पुराने ज़माने में लोग पढ़ते थे तो इनको एक मोमबत्ती की जरूरत है, लेकिन वो क्या कर रहा है भाई, अपने दोनों हाथों से कैंडल को जला रहा है, दोनों हाथों से, यानी कि वो क्या कर रहा है, फिजूल खर्ची कर रहा है। फिजूल खर्ची का हो गया to burn the candle at both hands, दोनों हाथों से जो है वो उसको जला रहा है, यानी कि वो फिजूल खर्ची कर रहा है। मेरे भाई ये ट्रिक आपको समझ में आ रही हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों तक शेयर कर देना। हर एक आपको टेलीग्राम ग्रुप में, हर एक व्हाट्सएप ग्रुप में आपको सेंड कर देना है। आपका अपना चैनल है, जो लोग शुरू से जुड़े हुए हैं वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि हाँ भाई मतलब आपको ये वीडियो पसंद आ रही है कि नहीं। हर एक चैप्टर को कवर कर रहे हैं, हर एक सब्जेक्ट को कवर कर रहे हैं। हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, मैथ रीजनिंग को छोड़ दीजिए क्योंकि मैथ रीजनिंग के लिए बोर्ड हमारे पास में नहीं है। इसके अलावा कोई भी सब्जेक्ट आपका आ रहा है, कंप्यूटर हो गया आपका, मैनेजमेंट हो गया, हर सब्जेक्ट को भाई क्लियर किया, हर सब्जेक्ट पर वीडियो बनाई है, ठीक है ना। चलिए देखिए, at one's beck and call, at one's beck and call का मतलब हो गया to be dominated by someone, यानी कि किसी के द्वारा किसी के अधीन होना, ठीक है ना। यानी कि जैसी वो तुम, जैसे उसने कहा कि तुम जाओ भाई जाओ, ठीक है, तुम जा रहे जा रहे हो, एकदम उसने कहा अरे बैक एंड कॉल यानी वापस आओ, यानी क्या हो आप तभी वापस आओगे ना जब उसके आप अधीन होगे, किसी के अधीन होगे, किसी के ऑर्डर का आप पालन कर रहे होगे तभी तो आप वापस आओगे। यानी कि to one's beck and call, तुरंत ऑर्डर दे रहा है, तुरंत आप वापस आ रहे हो क्योंकि आप उसके अधीन हो। To be dominated by someone, यानी कि किसी ने आपको अपने अधीन कर लिया है, ठीक है। चलिए कोल्ड कंफर्ट, ये आपके पटवारी में पूछा गया है, एग्जाम सत्ताईस से अट्ठाईस मार्च में पूछा गया था। कोल्ड कंफर्ट जिसका अर्थ होता है स्लाइट सेटिस्फेक्शन, यानी कि थोड़ी बहुत संतुष्टि। अब कोल्ड का मतलब क्या है, मान लीजिए आप गर्मी से, बहुत भयंकर गर्मी से आप घर में आए हैं और आपको एकदम से किसी ने जो है मतलब आते थोड़े बहुत आराम के बाद में आपको एक गिलास में जो है ठंडा पानी दे दिया, तो क्या होगा, आपको बड़ी संतुष्टि होगी, थोड़ी सी संतुष्टि होगी। तो कोल्ड कंफर्ट यानी कि आपको ठंडा ठंडा महसूस होगा और थोड़ी सी आपको संतुष्टि हो जाएगी, ठीक है। ऐसे आप इसको याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, टू फीदर वंस नेस्ट, यानी कि किसी के घोंसले का क्या होना, किसी के घोंसले का पंख होना। To profit at to profit in a dishonest way, गलत तरीके से पैसे कमाना। मान लीजिए जैसे कोयल, कोयल और कौवे की कहानी आपको बताते हैं, ठीक है ना। कौवा क्या करता है, कौवा का जो भी उनके अंडे होते हैं उसको ले जा करके कोयल के घोंसले में रख देता है। कोयल सोचती है कि भाई यार ये तो मेरा ही अंडा है, ठीक है ना। अब वो उसको पालती रहती है, खूब आराम से उसका सेवा पानी करती है, लेकिन जब उसके बच्चे निकलते हैं तो वो भी ब्लैक ब्लैक दिखाई देते हैं। फिर उनको पालती रहती है, पालती रहती है, लेकिन जब वो बच्चे जो है बड़े होकर के कौवे की आवाज़ निकालते हैं तब उनको समझ आता है अरे ये तो मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी, यानी कि अपना जो फीदर था, यानी अपना जो पंख था, यानी अपना जो एग था उसको वंस नेस्ट यानी कि दूसरे किसी के घोंसले में रख दिया, यानी कि गलत तरीके से उसने अपने बच्चों को दूसरों के द्वारा पलवाया, दूसरों के द्वारा उसकी सेवा याचना करवाई गलत तरीके से, यानी कि ये हो जाएगा to profit in a dishonest way, यानी कि गलत तरीके से उसने उसका फ़ायदा उठाया, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। Under the rose, under the rose का अर्थ होता है सीक्रेटली, यानी कि गुप्त रूप से, यानी कि किसी ने आज जो ऐसे गुलाब का फूल है, ठीक है ना, कोई आपका बहुत ही मतलब एक तरह से कह सकते हैं गुलाब का फूल किसके लिए रखते हैं आप, आप तो जान ही रहे होंगे गुलाब का फूल किसको देते हैं, तो उसको आप दूसरों से छुपा करके रखते हैं, यानी कि जो आपका जो भी हो, जो भी जिसका जो भी हो भाई, है ना, तो उसको आप क्या करते हैं जमाने से छुपा करके रखते हैं, यानी कि गुलाब के फूल के बीच में छुपा करके रखते हैं दूसरों को, जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो यानी कि अंडर the rose का मतलब हो जाता है सीक्रेटली, गुप्त रूप से छुपा करके रखना, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला है टू लुक ग्लूमी, यानी कि बहुत उदास दिखाई देना। ग्लूमी का अर्थ क्या होता है? उदास दिखाई देना, ठीक है ना। टू लुक, लुक जो है ग्लूमी, एक मिनट इसका वो कहाँ गया, हाँ, wear the long face, wear a long face, question ये पूछा जाएगा, wear a long face. Long face का मतलब क्या है? देखो आप जब खुश रहते हैं तो आपका चेहरा ऐसा होता है खिला खिला एकदम, ठीक है ना, ये दो आंखें और आपका चेहरा एकदम खिला खिला है, ठीक है, जब आप खुश रहते हैं। लेकिन जब आप निराश रहते हैं तो आपका चेहरा कैसा हो जाता है? तो आपका चेहरा ऐसा गोल सा नहीं, ऐसे लंबा सा हो जाता है, ठीक है, लंबा सा हो जाता है, ठीक है ना, और आप ऐसे निराश हो जाते हैं, यानी कि आपका चेहरा कैसा लॉन्ग फेस हो गया, लंबा फेस हो गया। वियर अ लॉन्ग फेस, जिसका अर्थ हो जाएगा आपका टू लुक ग्लूमी, यानी कि बहुत उदास दिखाई देना। अब यहाँ से एक आपकी वोकैब और क्लियर हो जाएगी, ग्लूमी का अर्थ होता है उदास, ठीक है ना, ग्लूमी का अर्थ होता है उदास। ये आपकी जो है सिनोनिम एंटोनिम में पूछा जाता है, ग्लूमी का अर्थ क्या होता है? तो उदास होता है, ठीक है। अगला देखिए snake in the grass, snake in the grass का मतलब क्या है? सम हिडन इनेमिटी, यानी कि कोई छुपा हुआ आपका शत्रु है। तो आपका जो स्नैक होता है, स्नैक का मतलब होता है सांप। सांप भाई कहाँ कहाँ पर छुपेगा? घास में ही तो छुपेगा सांप। तो जो छुपा हुआ शत्रु होता है वो स्नैक इन द ग्रास होता है, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर, स्क्रैच वंस हेड, यानी कि टू बी प्रीप्लेक्स्ड, यानी कि परेशान हो जाना। वंस हेड यानी कि स्क्रैच का मतलब जानते हैं क्या था? ऐसे आप कभी जाते होगे ना तो आप पहले जो पुराने ज़माने में जो आपके जो वो आते थे, क्या कहते हैं, कार्ड आते थे ना रिचार्ज करने वाले, उस पर कहते थे भाई ये काला काला दिख रहा है इसको स्क्रैच कर दो, यानी कि उसको खुजला दो या फिर उसको साफ कर दो। तो यही कह रहा है स्क्रैच वंस हेड, अपने सिर को खुजलाना, अपने दिमाग को, अपने माथे को, अपने जो आपका सर है इसको खुजलाना, इसका मतलब क्या हो जाएगा? टू बी प्रीप्लेक्स्ड, यानी कि आप परेशान होते हैं तो आप क्या करते हैं, अपने सिर को पकड़ लेते हैं, अपने सिर को खुजाते हैं, अपने सिर को नोचते हैं, यानी कि परेशान आप हो जाते हैं। इसका हो जाएगा टू बी प्रीप्लेक्स्ड, यानी कि स्क्रैच वंस हेड, ठीक है। परेशानी में लोग अपना सर खुजाने लगते हैं। Set price on, set price on one's head, यानी कि देखिए इसका अर्थ क्या हो जाएगा, to offer reward from killing और helping in the arrest, arrest हो जाएगा, helping in the arrest of criminal, यानी कि किसी अपराधी पर इनाम की घोषणा करना, ठीक है ना। अब इनाम की घोषणा क्या कहते हैं भाई, उसके सर पर तो पचास लाख का इनाम है। सांबा कहता नहीं था अरे कितना सरकार रखे हैं मेरे ऊपर इनाम, तो कहते थे पचास हज़ार रुपये आपके सर पर इनाम है, यानी कि set price on the one's head, यानी कि किसी भी अपराधी को अरेस्ट कराएं आप या फिर उसको मार दें, उस पर जो है इनाम रखना, वही कहलाता है to set price on the one's head, किसी अपराधी के सर पर इनाम की घोषणा करना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाइदर चिक नॉर चाइल्ड, जिसका अर्थ होता है नो चाइल्ड। यहाँ तो आप समझ में रहे हैं, देखो नॉर चाइल्ड दिया हुआ है, ना तो उसके चिक हो रहा है, ना तो उसके छोटे बाल बच्चे, बाल बच्चे कह सकते हैं, चिक और चाइल्ड का मतलब होता है बाल बच्चे, यानी कि उसके बाल बच्चे नहीं है, किसी भी बच्चे का ना होना, किसी भी जो है वंश का ना होना, नो नाइदर चिक नॉर चाइल्ड कहते हैं, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। मेक अमेंड्स, मेक अमेंड्स का मतलब होता है टू कंपनसेट। देखिए आप कहीं पर जा रहे हैं, ठीक है, सामने आपकी, आप अपने बाइक से जा रहे हैं, कोई बढ़िया बाइक है, बुलेट वुलेट आपकी, अब भाई देखो चित्र के ऊपर मत जाना, ठीक है ना, ऐसे बनता अपन से तो।
ठीक है ना। तो ये चित्र है भाई, ठीक है, ये बाइक का है। अब कौन सी बाइक है इसको कुछ ही मान लो, करिश्मा वगैरह कुछ भी मान लो, ठीक है। बाइक से जा रहे हैं आप, सामने एक कार खड़ी है। अब आपने क्या किया, इस कार में ठोकर मार दी, ठीक है, कार में ठोकर मार दी। अब वो ये कह रहा भाई सुनो, मेक अमेंड्स, कि तुमने ये अमेंड्स तो कर दिया, तुमने ये गलती तो कर दी है, लेकिन आपको इसका कंपनसेट देना पड़ेगा भाई, तुमने ठोकी है तो पैसा तो देना पड़ेगा, ठीक है ना। अब ये मत कहना लो पाँच रुपये की जो है फेविक्विक लगा लो, प्रचार जो आता था, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, मेक अमेंड्स का मतलब हो जाएगा टू कंपनसेट, यानी कि हर्जाना भरना, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका, हर्जाना देना। आपने उसमें ठोक दी है उसकी गाड़ी में, तो आपको टू मेक टू अमेंड्स का मतलब हो जाएगा कि आपको हर्जाना भरना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, इक्कीस नंबर। अब देखिए यहाँ से आपके बड़े बड़े जो आपके आते हैं ideoms and phrase, वो आपके हम यहाँ पर कवर करा रहे हैं, जो लाइन बाय लाइन दिए रहते हैं, काफ़ी बड़े बड़े देखने को मिलते हैं, ठीक है। देखिए तो पहले एक पूरी सी लाइन दी होगी, उसमें आपको ऐसे अंडरलाइन करके दे देंगे, फिर बोलेंगे इसका अर्थ क्या है ये आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं भाई, पहले पढ़ते हैं अपन। The car broke down just, एक minute, the car broke down just as it reached the edge of cliff, it was indeed a close shave. यानी कि कोई कार जा रही थी, ठीक है ना, और क्या हुआ कि उसने अचानक से एकदम एकदम किनारे से निकल गई, यानी कि क्या हो गया, to cliff it was indeed, एकदम बगल से एकदम किनारे से निकल गई, एक क्लोज सेव, यानी कि बाल बाल बच गई। एक क्लोज सेव का मतलब क्या होता है, एक क्लोज सेव का मतलब होता है नैरो एस्केप फ्रॉम डेंजर, यानी कि परेशानी से, खतरे से बाल बाल बचना, ठीक है। एक क्लोज सेव का मतलब होता है परेशानी से बाल बाल बचना, narrow escaped from the danger, ठीक है। चलिए कार के बारे में आप ऐसे आप पढ़ सकते हैं थोड़ा सा, आप देखिए ये आपके लिए थोड़ा सा आसान हो जाता है, क्योंकि आप इससे क्या करते हैं, अंदाज़ा लगा लेते हैं कि आखिर ये कहना क्या चाह रहा है, ठीक है ना। तो इसमें आपको एक अंदाज़ा लग जाता है कि आखिर कहना क्या चाह रहा है, ठीक है। बस थोड़ा यही फ़ायदा मिलता है। बाकी अगर आपको ईडियम और फ्रेज याद रहेंगे तो इसमें जो है टाइम भी आपका खर्च होता है, पूरा पढ़ेंगे फिर समझेंगे, इसमें टाइम खर्च रहता है। लेकिन अगर आपको ये ईडियम फ्रेज अच्छे से याद रहेंगे तो आप तुरंत केवल इसी पार्ट को पढ़ेंगे और अपना आंसर लगा करके आगे निकल जाएंगे, अपना समय बचा लेंगे मैथ और रीजनिंग के लिए, ठीक है। चलिए इसको भी पढ़ते हैं भाई। देखिए, the parents are in high spirits spirits as their son has got a decent job, यानी कि उसके बच्चे को डिसेंट जॉब मिल गई है और उसके जो पेरेंट्स हैं वो हाई स्पीड में हैं। अब इसी को अंडरलाइन कर दिया, पूछ रहा है कि भाई इस हाई स्पीड का मतलब क्या होता है, तो हाई स्पीड का मतलब होता है कि चीयरफुल, खुशी से झूम उठना। हाई स्पीड, स्पीड का मतलब क्या होता है, स्पीड का मतलब होता है एकदम एनर्जी आ जाए। अब एनर्जी जब आ जाएगी तो आप क्या क्या करेंगे, खुशी से झूम उठेंगे, और ठीक है। अब देखिए जो लोग चाहते हैं कि उनके पेरेंट्स ऐसे हाई स्पीड में आ जाएँ, वो लोग लाइक करेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, जल्दी से जल्द जो है उनकी जॉब लग जाए और उनके जो पेरेंट्स हैं वो हाई स्पीड में आ जाएं, एकदम से खुशी से झूम उठेंगे, ठीक है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, ठीक है ना। अब ऐसा कंपलसरी नहीं है कमेंट करना ही है, पता चला अरे सर तो आप तो ऐसे ज़बरदस्ती कमेंट कराते हैं, अरे आपकी इच्छा है कमेंट करेंगे अच्छी बात है, नहीं करेंगे कोई दिक्कत नहीं है ना। ऐसा नहीं है कि नहीं कमेंट करेंगे तो मतलब कि चीयरफुल नहीं होंगे आपके पेरेंट्स, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। हाँ, नंबर तेईस, his position in the company was on the on the brink of disaster. अब देखिए पूरा दिया हुआ है, अगर आपको पता रहेगा on the brink of disaster का मतलब क्या होता है तो आप तुरंत आंसर लगा करके निकल लेंगे। नहीं समझ में आ रहा तो चलिए पढ़ के देख लेते हैं। His position in the company, यानी कि कंपनी में जो उसका स्थान है, was on the brink. Brink का मतलब क्या होता है, एकदम जैसे डूबने डूबने वाला, एकदम खत्म होने वाला है, यानी कि एट द पॉइंट ऑफ, एकदम खत्म, एकदम मतलब कि क्या कहते हैं खतरे में, लगभग समाप्ति के कगार पर है। उसकी जो पोजीशन है कंपनी में वो लगभग खत्म के कगार पर है, एकदम उसको अब निकाला जाने वाला है, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, brink of disaster, on the brink of disaster का मतलब हो जाएगा एट द पॉइंट ऑफ, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं।
You can easily overcome the situation you keep your head, यानी कि you can easily overcome the situation, आप इस सिचुएशन से आसानी से निकल सकते हैं if you keep your head, या, या अगर आप अपने सर को क्या रखेंगे, ठंडा रखेंगे, अपने दिमाग से काम लेंगे तो आप इस सिचुएशन से निकल सकते हैं। जैसे कि बहुत से लोग जिनका परसों एग्जाम है उन लोगों के दिमाग में बहुत कुछ चल रहा होगा, लेकिन अगर आप अपने दिमाग को ठंडा रखेंगे, शांत रखेंगे, यानी कि रिमेन काम, यानी कि शांत रहेंगे, अपने दिमाग को शांत रखेंगे तो आप इस सिचुएशन से ओवरकम हो सकते हैं। देखिए एक बात आपको बताते हैं, जब भी आपको लगे ना कि यार मैं तो भूल रहा हूँ, अब क्या करूँ और एग्ज़ाम आने वाला सब कुछ दिमाग से जा रहा है, तो आप ये समझिए जिसकी तैयारी होती है उसी को भूला जाता है, भूलता है। मतलब कि जिसकी तैयारी नहीं होगी वो क्या भूलेगा, जिसकी बेहतरीन तैयारी रहती है वो कुछ चीज़ों को भूलता है, उसको डर लगता है, ये लगता है, वो लगता है। लेकिन जैसे ही आप एग्जाम सेंटर में जाएंगे, आप एग्जाम सेंटर में बैठेंगे, आपके सामने स्क्रीन खुलेगी, जैसे ही वो प्रश्न आपके सामने आएगा ना, तो जो आपकी हार्ड डिस्क में सेव हो चुका है ना डाटा, वो तुरंत निकलना शुरू हो जाता है, ठीक है, तुरंत उसका आउटपुट आना शुरू हो जाता है और सारे जो क्वेश्चन होते हैं कभी ना कभी आप कभी भी पढ़े रहते हैं तो उनको आप आसानी से सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है ना। ऐसा ही हुआ है, जो जिन लोगों ने मेरी करंट अफेयर की क्लास ली है उनको ऐसी कुछ ना कुछ ट्रिक के द्वारा, कुछ ना कुछ बातों के द्वारा हमने चीज़ों को सिखाया है, तो वो सारी चीज़ें वहाँ पर क्लिक करती हैं माइंड में और तुरंत आप आंसर लगा करके आ जाते हैं। अगर तुक्का भी ठोकेंगे ना तो दो ऑप्शन तो आप आसानी से हटा लेंगे, क्योंकि कुछ ना कुछ आपको याद रहेगा। दो ऑप्शन आप आसानी से हटा लेंगे और दो तुक्का अगर आप लगाते हैं तो उसमें फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस रहता है ज़्यादा सही होने का, ठीक है ना। चलिए भाई, इसलिए कह रहे हैं कि तीन वीडियो हमने करंट अफेयर की अपलोड की है, तीनों वीडियो आपको देख करके जाना है, ठीक है ना। चलिए भाई, रिमेन काम का रिमेन काम का मतलब हो गया शांत रहना। चलिए भाई नंबर 25 देखते हैं। The news of the president death spread spread like wild fire. Spread like wild fire, थोड़ा पढ़ करके देखिए। स्प्रेड का मतलब होता है फैलना, लाइक मतलब जैसे, वाइल्ड फायर मतलब जंगल की आग। इसका मतलब क्या हो रहा है? इसका मतलब ये हो रहा है कि जो प्रेसिडेंट है ना, प्रेसिडेंट के डेथ की खबर, अब ये ऐसा कि इसको सीरियसली मत ले लेना, ठीक है ना, हम बस बता रहे हैं आपको। प्रेसिडेंट की डेथ की खबर जो है वो ऐसे फैल गई जैसे जंगल में आग। और जंगल में आग कैसे फैलती है? स्प्रेड रैपिडली, यानी कि बहुत तेज़ी से फैलती है, ठीक है। ऐसे आप इसको याद रख सकते हैं, यानी कि तेज़ी से फैलना। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। Some people do not grease anybody's palm on any account, तो ये आपको पूछा जाएगा, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ब्राइब, ब्राइब का मतलब होता है रिश्वत देना। अब इसको जरा हिंदी में समझ के देखिए, नहीं अगर आपको नहीं याद रहता तो समझ के देखिए। सम पीपल do not, यानी कि कुछ ऐसे लोग हैं जो ग्रीस एनीबडी पाम, यानी कि किसी के ग्रीस, ग्रीस का मतलब क्या होता है? उसकी हथेली गर्म करना। हथेली कैसे गर्म करेंगे? इससे रिश्वत दे करके। तो किसी भी कीमत पर वो लोग रिश्वत देना नहीं चाहते हैं। Do not grease anybody palm, यानी कि किसी के हाथ की भी हथेली को गर्म नहीं करना चाहते हैं, यानी कि ब्राइब नहीं देना चाहते हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, चाहे काम बने या ना बने, लेकिन हम रिश्वत नहीं देंगे, ऐसा ही करना चाहिए। नंबर सत्ताईस देखिए मेरे भाई, this place afford a bri a bird view, एक minute, a bird's eyed view on the green valley below, यानी कि ये जो प्लेस है इतना अच्छा दिखाई दे रहा है, आप इस पर एक सरसरी निगाह मार लीजिए। ए बर्ड्स आई व्यू, एक बर्ड क्या करती है, एक बर्ड की जो आंखें होती हैं वो बहुत तेजी से तुरंत देखती है, तुरंत निकल जाती है। इसका अर्थ हो जाएगा एन ओवरव्यू, यानी कि एक सरसरी निगाह मार लीजिए, एक ओवरव्यू ले लीजिए। ये जो आपको प्लेस दिखाई दे रहा है, ये प्लेस कितना सुंदर है, कितना ग्रीन है, कैसा इसकी एक जो है आप सरसरी निगाह में देख लीजिए। तो एन ओवरव्यू इसका हो जाएगा, सरसरी निगाह में देखना एन ओवरव्यू, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। देखिए even Even the new clerk was given a difficult task, he remained he remained cool as a cucumber. यानी कि जो नया नया क्लर्क आया था उसने उसको एक बहुत डिफिकल्ट टास्क दे दिया, बहुत बड़ा काम करने को दे दिया, लेकिन फिर भी वो क्या रहा, कूल एज ए कुकुम्बर। जैसे कुकुम्बर होता ना, कुकुम्बर मतलब आपका खीरा, जैसे कुकुम्बर शांत रहता है, ठंडा रहता है ना, लेकिन फिर भी उसके ऊपर कोई असर नहीं पड़ा और वो ऐसा ऐसा लग रहा था जैसे कूल एज ए कुकुम्बर, जैसे कि खीरे की तरह एकदम शांत, एकदम ठंडा। यानी कि नो नर्वस और इमोशनल, नो नर्वस और इमोशनल, यानी कितना भी आपके ऊपर कठिनाई आ जाए लेकिन आपको कभी नर्वस और कभी इमोशनल नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो कैसे रहना आपको हमेशा जो है, वैसे भी गर्मी आ रही है, ठीक है ना, पपीते की बहुत जरूरत पड़ेगी, खुद ही पपीता बन जाओ, पपीता कह रहा हूँ, खीरा बन जाओ, कूल एज ए कुकुम्बर यानी कि खीरे की तरह एकदम ठंडे रहो, ठीक है, कितनी भी आपके ऊपर परेशानी आ जाए। आगे बढ़ते हैं भाई, कोई उदासी या शिकवा गिला नहीं होता है, ऐसे लोग जो होते हैं कूल एज ए कुकुम्बर जो होते हैं उनको कोई उदासी शिकवा गिला नहीं होता है। अगला देखिए नंबर उनतीस, his blood run cold where when he heard his uncle was murdered. यानी कि उसका जो ब्लड था ना वो एकदम कोल्ड हो गया, एकदम ठंडा ब्लड पड़ गया जब उसने ये सुना कि हिज अंकल वाज मर्डर्ड, यानी कि उनके अंकल का मर्डर हो गया है। तो क्या हो जाएगा, अगर आपका खून ठंडा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, यानी कि आप बहुत बुरी तरह से डर गए हैं, कपकपी छूट रही है, बुरी तरह से आप डर चुके हैं, यानी कि खून सूख गया, कहते हैं ना उसका तो हालांकि सूख गया इस बात को सुन करके, यानी कि वो बुरी तरह से डर गया, उसका खून सूख गया नहीं, बुरी तरह से डर गया। तो ये आप इससे आप जो है आइडिया लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, तीस number, the ATS set bait to arrest the terrorist. यानी कि जो एटीएस थी ना, एंटी टेररिस्ट स्क्वाड जो है, उसने क्या किया, सेट द बेट यानी कि जाल बिछाया, अरेस्ट द टेररिस्ट यानी टेररिस्ट को अरेस्ट करने के लिए जो एटीएस है उसने जो है जाल बिछाया था। तो इसका हो जाएगा लेट द ट्रैप. ट्रैप का मतलब समझते हैं, ट्रैप का मतलब फंसाना, और किसमें फंसाते हैं, जाल में फंसाते हैं। तो हो जाएगा आपका जाल बिछाना यानी कि सेट द बेट, इसका सेट द बेट का अर्थ हो जाएगा टू लेट द ट्रैप यानी कि जाल बिछाना, ठीक है। अब देखिए इसमें यही आपको फ़ायदा मिल जाता है कि अगर आपको लाइन मिल जाती है ना ऐसे लाइन में, तो आप थोड़ा सा नहीं भी आपको पता है सेट द बेट का अर्थ, तो आप थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं कि क्या किया होगा एटीएस ने उसको, अरे मतलब टेररिस्ट को अरेस्ट करने के लिए जाल बिछाया होगा, तो ट्रैप मतलब फंसाया होगा। तो चार ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, तो आप इसमें से आसानी से आंसर लगा करके आ सकते हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपके पटवारी के एग्जाम में पूछे गए थे। यही प्रश्न आपके mpsi में भी पूछे जाएंगे, एमपी फॉरेस्ट में भी आपको पता है इंग्लिश आएगी आएगी, एमपी फॉरेस्ट में भी ये प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो बाकी ये टेलीग्राम चैनल है हमारा, यहाँ पर आपको सारी पीडीएफ वगैरह मिल जाती हैं। Success junction एक टेलीग्राम चैनल है, एक है Success junction लाइव, ये दोनों टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है। यहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी और ये जो Success junction लाइव नाम का चैनल है, यहाँ पर आपको सारी किताबों की पीडीएफ मिल जाती है, यानी जो भी किताब नई नई होती है, जैसे कोई मैथ की किताब नई आती है तो उसका पीडीएफ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। जैसे यादव सर वाली जो किताबें हैं ना, जो क्लास नोट्स वगैरह हैं, वो आपको वहाँ पर पीडीएफ फॉर्म में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। आप वहाँ जाइए, डाउनलोड कीजिए, आराम से पढ़िए, ठीक है ना। मैनेजमेंट की जो एक पीडीएफ आई थी वो भी आपको वहाँ पर एकदम मिल जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन में जाना, Success junction लाइव में डॉक्यूमेंट वाले सेक्शन में तो बहुत सारी पीडीएफ वहाँ पर डली हुई है किताबों की, वो किताबें आप डाउनलोड करके अपना आराम से पढ़ सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्ज आपका नहीं लगेगा।
तो मेरे भाई इतना आपके लिए कर दिया, अब आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब कर लेना है और नोटिफिकेशन बेल दबा लेना है। शेयर जरूर कर देना भाई, क्योंकि उस स्तर पर अभी आपका चैनल नहीं पहुंच पाया है, आपका अपना चैनल है, इसको दूर दूर तक फैलाइए, दूर दूर तक पहुंचाइए कि ट्रिक के द्वारा सारी चीज़ें आपको हम तैयारी करवाएंगे। आपका फॉरेस्ट हो गया, फॉरेस्ट की तैयारी आपके हम करवाने वाले हैं। सत्ताईस अट्ठाईस तारीख से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। और क्या क्या करेंगे चलिए एक बार आपको बता देते हैं कि हम क्या क्या करेंगे। देखिए फॉरेस्ट के लिए तैयारी में सुबह एक कोई टॉपिक, जैसे हमने इंग्लिश का एक टॉपिक कवर किया, आज हमने एक्टिव पैसिव मान लीजिए सुबह कवर किया, तो शाम को क्या करेंगे, शाम को हम दस क्वेश्चन एक्टिव पैसिव के, दस क्वेश्चन हिंदी के किसी टॉपिक के, दस क्वेश्चन आपके जीके के, दस क्वेश्चन आपके करंट अफेयर के और दस क्वेश्चन आपके साइंस के। ये पचास क्वेश्चनों का एक सेट आया करेगा, जिसमें एक एक क्वेश्चन को डिटेल में आपको समझाएंगे और सारी चीज़ें आपकी क्लियर करते हुए चलेंगे। उनमें ऐसे प्रश्न भी होंगे जो आपके पटवारी के एग्जाम में आए हैं। देखिए हम डेली एग्जाम का एनालिसिस कराते हैं तो पूरे के पूरे प्रश्न हमारे पास में आ चुके हैं, ठीक है ना। अगर आप चाहते भी हैं कि जीके और साइंस की वीडियो देखना, कौन कौन से प्रश्न पंद्रह मार्च से अब तक आए हैं, तो सर्च करना पंद्रह मार्च बाई Success junction, तो वहाँ पर आपको जीके और साइंस की वीडियो मिल जाएगी, ठीक है ना। जितने भी प्रश्न अभी तक आ चुके हैं एक साथ में कंपाइल कर दिया, तो वो वीडियो देख कर जाना, वहाँ से काफ़ी सारे प्रश्न रिपीट हो रहे हैं, ठीक है ना। तो वो वीडियो भी आपको देख करके जाना है। पी क्यू आर एस की वीडियो हमने बना रखी है, पी क्यू आर एस और आपका active voice, passive voice, narration, इन सब की वीडियो बना रखी। जो जो टॉपिक नया ऐड होता गया उनकी हम वीडियो बनाते गए, जिससे कि जो लोग भी हमसे जुड़े हुए हैं उनको आसानी होती जाए, प्रश्नों को कहीं ढूंढना नहीं पड़े, कहीं पी क्यू आर एस के लिए भटकना नहीं पड़े। तो दो वीडियो हमने पी क्यू आर एस की बनाई, एडवांस लेवल की, एक सिंपल लेवल की। एक्टिव पैसिव की दो वीडियो बनाई, एक एडवांस लेवल की, एक सिंपल लेवल की। नरेशन की दो वीडियो बनाई, एक एडवांस लेवल की, एक सिंपल लेवल की। ये छः वीडियो आपको देख करके जरूर जाना है अगर आप इंग्लिश में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो, ठीक है। बस सर्च करना है आपको active passive by success junction, P Q R S by success junction, वो टॉपिक आप सर्च करेंगे आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आराम से देख करके जाइए। ट्रिक के द्वारा हमने जैसे इसको पढ़ाया है वैसे हमने उसको भी याद कराया है। बाकी इकोनॉमिक्स की तीन वीडियो हमने बनाई है मेरे भाई, इकोनॉमिक्स की तीनों वीडियो देख करके जाना, क्योंकि जीडीपी से, सीआरआर से, बैंक रेट से, बेस रेट से, क्या गरीबी है, इन सबसे प्रश्न बहुत आ रहे हैं आपके एग्जाम में, और उन सबको हमने उन दो वीडियो में बहुत सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाया है, बिल्कुल सिंपल तरीके से। लोग बहुत डर जाते हैं क्या मुद्रास्फीति होती है, समझ में नहीं आ रहा है, उसमें बहुत सिंपल लेवल से आपको समझाया है। तो सर्च करना सी आर आर या फिर इकोनॉमिक्स बाय Success junction, तो वो वीडियो आपके सामने आ जाएंगी। आराम से पढ़ करके जाइए और एकदम फतह करके आइए पटवारी को, ठीक है ना। बाकी फॉरेस्ट वॉरेस्ट तो हम फतह करवा ही देंगे, काफ़ी टाइम मिल गया, अब तो बाईस तारीख को एग्जाम है आपका, ठीक है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए जल्द ही मिलते हैं कल सुबह। कल एक वीडियो लेकर के आएंगे सुबह, हो सकता है बैंकिंग वाली, बैंकिंग या फिर जीएस की जो बैंकिंग लेवल के प्रश्न आपके पटवारी में पूछे जा रहे हैं उनकी वीडियो लेकर के आएंगे। उसके बाद में आपका दोपहर में फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस कराएंगे, उसके बाद शाम को सेकंड शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस कराएंगे, ठीक है। तो ये कारवां ऐसे ही चलता रहेगा, बस आपको ये करना है कि दोस्तों तक अपने शेयर करना है। चलिए लाइक कर दीजिए भाई, अभी भी नहीं लाइक किया है, इंतजार कर रहे थे कि वीडियो खत्म होगी तब लाइक करेंगे, तो लाइक कर देना मेरे भाई, ठीक है ना, प्यारा सा कमेंट कर देना। चलिए जल्दी मिलते हैं कल सुबह, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।